हेलो दोस्तों, RANCHI TECHNICAL में आपका फिर से एक बार स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि 33 kv के लाइन में Dp pole क्यों यूज़ किया जाता है और इसका क्या फ़ायदा है और इसमें कौन-कौन से मटेरियल होते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, ये हमारा 33 kv Line का Dp pole है। इसमें Dp pole मतलब Double pole होता है। ये हमारा 9 मीटर का दो पोल लगा हुआ है, इसीलिए हम इसे Double pole कहते हैं। और इसमें क्या-क्या मटेरियल यूज़ होने वाला है इसी के बारे में हम आज के वीडियो में बात करेंगे। जैसा कि आप लोगों को पता है, 33 kv का लाइन High Tension line होता है। तो इसमें जो पोल लगाया जाता है वो स्ट्रेट लगाया जाता है। एच टी जो लाइन होता है उसमें स्ट्रेट पोल लगता है। तो ये काफ़ी किलोमीटर तक यूज़ किया जाता है, क्योंकि sub station to sub station या P S S to sub station के लिए यूज़ किया जाता है पोल। तो बीच-बीच में इसकी जो दूरी होती है इसको स्ट्रॉन्ग करने के लिए हम Dp pole का यूज़ करते हैं। दूसरा यूज है Dp pole का, कहीं-कहीं पे लाइन को टर्न करने के लिए हमें मतलब रूट चेंज करने के लिए भी Dp pole का यूज़ किया जाता है। इसके साथ में जहाँ पे जंपरिंग किया जाता है वहाँ पे अगर बाद में जंपरिंग के आगे लाइन में काम करना पड़ेगा तो जंपरिंग खोल के Dp pole से काम किया जा सकता है। इस तरह से Dp pole का यूज़ किया जाता है। अब हम बात करेंगे इसमें यूज़ होने वाले मटेरियल्स के बारे में कि इसमें कौन-कौन से चैनल्स यूज़ होते हैं। ये जो चैनल्स है आप देख रहे हैं, ये टॉप चैनल है जिसकी लंबाई है, लेंथ है बत्तीस सौ एम एम। इसकी लंबाई और जो चौड़ाई है करीब 4 इंच का है। इसमें देखिए ये दो बोल्ट लगते हैं नट के साथ। इस बोल्ट की जो लेंथ होती है ये करीब 11 इंच के आसपास इसकी लेंथ होती है। तो ये जो चैनल है ये हमारा टॉप चैनल कहलाता है, जो कि पोल में टॉप पे लगता है। ये, ये जो आप देख रहे हैं ये उसका स्टे का क्लैंप है ये दोनों, और उसके नट बोल्ट्स हैं जो कि स्टे का जो टर्न बकल है उसे फिट करने के लिए यूज़ होता है। इसके बाद ये हमारा देखिए डिस्क इंसुलेटर विथ हार्डवेयर है। ये हमारा पोल में टॉप चैनल में ये करीब ये टोटल छः पीस का ये लगता है। इसके पहले वीडियो में भी मैंने इस डिस्क इंसुलेटर के बारे में बता चुका हूँ। ये जो डिस्क इंसुलेटर होता है ये पॉलीमर का बना होता है और ये कंडक्टर को होल्ड करके रखने का काम करता है। ये चैनल में, टॉप चैनल में दोनों साइड से लगा हुआ रहता है, टोटल छः पीस का जो होता है। उसके बाद देखिए ये टर्न बकल है जो कि स्टे के लिए यूज़ किया जाता है और इसे कहाँ पे लगाया जाता है, कैसे लगाया जाता है, मैं आगे आपको वीडियो में दिखाऊंगा। अब देखिए Dp pole में जो चैनल लगता है वो एक ब्रेसिंग एंगल होता है, दूसरा बेल्टिंग एंगल होता है और तीसरा टॉप चैनल होता है। तो इन तीनों के बीच का जो डिस्टेंस होता है ये 2500 एम एम, 2500 एम एम और 2500 एम एम होता है। तो ये टोटल 75 हंड्रेड एम एम हो जाता है। और उसके बाद जो ज़मीन में जो गड्ढा खोद के पोल को नीचे डाला जाता है वो करीब 1500 सौ एम एम होता है। तो टोटल हमारा 9000 एम एम हो गया, मतलब 9 मीटर का पोल इस तरह से कंप्लीट हो जाता है। दोनों पोल के बीच का जो डिस्टेंस होता है वो होता है 1525 एम एम, जो कि सेंटर टू सेंटर मतलब दोनों पोल के सेंटर टू सेंटर से नाप लिया जाता है, जो कि 1525 एम एम का डिस्टेंस होता है। इसके साथ में जो हमारा ये Dp pole है, यहाँ पे देखिए जो डिस्क इंसुलेटर लगा हुआ है विथ हार्डवेयर, वो छः पीस लगा हुआ है। उसके साथ ये स्टे का रड, जिसे एंकर रड और एंकर प्लेट कहते हैं, यहाँ पे इंस्टॉल किया हुआ है। और टर्न बकल के साथ इसमें स्टे वायर और गई इंसुलेटर लगा के इसे फिक्स किया जाएगा। और ऊपर में तीन पिन इंसुलेटर जो कि फिश प्लेट के साथ में लगा के फिटिंग कर दिया जाएगा। इसमें total five H T stay use किया जाएगा। और इसके साथ में जो कंडक्टर यूज़ होगा वो हमारा 33 kv Line के लिए डॉग कंडक्टर यूज़ किया जाता है, जो कि पिन इंसुलेटर के साथ में जंपरिंग करके कनेक्ट कर दिया जाता है Dp pole में। और इसके साथ सेफ्टी पर्पज़ से पाइप अर्थिंग यूज़ किया जाता है, जिसका लेंथ होता है तीन मीटर। और पोल में बारबेड वायर, डेंजर बोर्ड और एसीडी क्लैम्प भी साथ में यूज किया जाता है। तो इसका यही डिटेल वीडियो है। मेरा वीडियो कैसा लगता है बताइएगा दोस्तों। हम मिलेंगे next वीडियो में। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.